नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news. स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत हम यहां पर करेंगे azam khan से। जी हां, azam khan बीते काफी वक्त से चर्चाओं में हैं और चर्चाओं में रहने की सबसे बड़ी वजह है कि समाजवादी पार्टी का छोड़ना। दरअसल ये देखा जा रहा है कि azam khan का जब से ये बयान सामने आया है कि नई कश्ती मिली तो उसमें सवार जरूर हो जाएंगे, तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि क्या वाकई azam khan आने वाले, अ, वक्त में समाजवादी पार्टी छोड़ सकते हैं। हालांकि इस बीच चर्चाएं ये भी है कि azam khan मायावती के साथ हाथ मिला सकते हैं, लेकिन ये देखा जा रहा है कि azam khan ने अखिलेश यादव का गुरूर तोड़ दिया। जी हां, दरअसल अखिलेश यादव ये बात समझ रहे थे कि बिना azam khan के वो मुसलमान वोट अपने साथ जोड़ लेंगे। इसके लिए अखिलेश यादव बीते कुछ समय पहले इफ्तार पार्टी जो, अ, मुसलमानों की तरफ से आयोजित की जाती है उसमें भी शामिल हुए थे, लेकिन सीधे-सीधे तौर पर यह देखने को मिला कि शायद, आ, उस, उतना बड़ा फायदा अखिलेश यादव को नहीं मिला, यानी कि azam khan के बिना जो मुसलमान, आ, वोट बैंक वो जुटाने की कोशिश कर रहे थे, ऐसे में वो पूरा होता नजर नहीं आया। और अखिलेश यादव ये समझ गए कि बिना azam khan के वो अधूरे हैं, क्योंकि azam khan उस वक्त से समाजवादी पार्टी से जुड़े थे जब, आ, नेताजी के हाथ में पार्टी की कमान थी, यानी मुलायम सिंह यादव के हाथ में पार्टी की कमान थी। तो यहां पर देखा जा रहा है कि, आ, मुलायम सिंह यादव इस बात को भली भांति समझते थे कि azam khan का कितना बड़ा रोल समाजवादी पार्टी में है, लेकिन अखिलेश यादव ये बात नहीं समझते थे। इसलिए अखिलेश यादव ना कभी जेल में azam khan से मुलाकात करने गए, ना उनके परिवार से कभी मुलाकात करने गए। और सीधे-सीधे तौर पर ये जरूर देखने को मिला कि जिस तरह मौजूदा समय के हालात हैं उसको देखकर अखिलेश यादव की अकल ठिकाने पर आ गई है। हालांकि azam khan जो है वो फिलहाल समाजवादी पार्टी से वैसे ही नाराज चल रहे हैं जैसे नाराज चल रहे थे, अखिलेश यादव से वैसे ही नाराज चल रहे हैं। तो यहाँ पर, अ, अखिलेश यादव और azam khan के बीच 36 का आंकड़ा देखने को मिला और सीधे तौर पर azam khan ने बता दिया कि बिना उनके मुसलमान का एक भी वोट अखिलेश यादव को नहीं मिल पाएगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।